हारत के मिराज बिमान जो एक साथ आतंग बादियों पे तूट पड़े और इसमें जो है आतंग बादियों के काफी नुक्सान की खबार आ रहे आ या और इससे जो है जैसे ही बारत ने साथे तीन बजे रात को मिराज बिमान से हमला हुआ उसके बासे पाकिस्तान में एक तरह से हटकब मच गया है और पाकिस्तान में हर तरफ N.P पाकिस्तान के उन्होंने खुद इसकी पूष्टी की है उनकी बातों से लग रहा है ट्वीटर हेंडिल पर इसकी पूष्टी हुई है जिसमें उन्होंने फोटोग्राफ्स डाले हैं जहां पर बंब गिराए गए हैं और यह भी कहा जा रहा है कि रात को साड़े तीन मदे पाक सीमा को जो है जो है पार किये हैं लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी और भारत ने भारत ने हमला करके भारती एरफोर्ट मिराज विमान वापस आ चुके थे और इसके बाद से जो जो गतविदिया बढ़ी है उसमें काफी हल चल दिखाई जाई है दिल्ली से ले जी मैं आमीन जी मैं आपको बता दू कि कल सुबर साड़े सीमा में जब कारवाई होगी और जैसा कि वहां की तरफ से पुष्टी भी हो चुकी है कि भारती वायुसेन के बारा मिराज वहां घुसे हैं तो इसका मतलब वो लोग भी तैयरी करेंगे तो यहीं पर भारत में प सबसे पहले नसे अजी डोभाल ने इस बात की जानकारी प्रधान मंत्री को दी कि भारते वायुसेन की तरफ से कारवाई की गई है उसके बाद से कुछ तरी बैठक बुलाए गई इस बैठक में विदेश मंत्री सुष्मा सवराज भें वितमंत्री अरुन जेटली भी है न नहीं पाकिस्तान में भी बैठक बुलाई गई है जो वहां के विदेश मंत्राले ने बुलाई है शाह महमूद कुरैशी उसकी अध्यक्ष्टा कर रहे हैं विदेश मंत्री हैं पाकिस्तान के जो कि वो देख रहे हैं सारी चीज़े क्योंकि वो भी आगे की रणनीती तयार है तो दिल्ली में और भी कुछ हल चल है क्या है दिल्ली में अभी हल चली है मैं आपको बताओ दरसल अभी तो क्यूंकि हमने अपनी तरफ से एक स्ट्राइक कर दिया है ठीक है अब अगला कदम स्ट्राइक मत कहिए कि बदला लिया अभारत निप ठीक है पुल्वामा का बहुत भारी नुकसान है और एक बहुत बड़ा हमला क्योंकि पाकिस्तान ने गलती की है उसके बहुत भारी कीमत पाकिस्तान को चुकानी पड़ेगी और इसका नतीज़ा आप देखी रहे और आगे भी क्या हो सकता है दरसल पाकिस्तान में आपको बता दूं कि पाकिस्ता के पास पाकिस्तान जानता है कि उसकी इतनी च्छमता नहीं है वह वैसे भी आर्थिक रूप से बहुत कम जोर वी सो समुदाइं में विजू अलग तौर पर वो अलग थलक पड़ा हुआ है तो ऐसे में बहुत मुश्किल है कि वह कहते रहा था कि रिटालियेट करेगा लेकिन इम्रान खान पाकिस्तान के पीमों की तरफ से जो बायान जारी हुआ था उसमें भी इम्रान खान ने कहा था कि भारत हमें एक मौका दे वह उसने कहा था कि मैं पठान का बच्चा हूँ अपनी जुबान पर एक बार पर से काईम रहकर दिखाओंगा यह तो यह तो बास है पूराओत असर नहीं किया और भारत के लिसंघानी नहीं मес है और जो बादने वाला सर्कार कोंभं में उनको निमंत्रित किया गया था तो उन्होंने शांती की वारता पहल की ती उन्होंने कहा था कि नहीं बहुत हो गया तुम पर भरोसा अब हम पहले बदला लेंगे उसके बाद आगे की चीज़ देखेंगे कि आप भारत को अब हलके में नहीं ले सकते हैं अगर हमने कहा है तो करके दिखाएंगे यह थी आरती जी हमारी सोयों की जो यह बता रहें थी कि अभी तक जो है दिल्ली और इसलामाबाद में क्या-क्या डबलप हुआ है एक बार हम फिर आप आपको यह बताते चलें कि रात को साड़े तीन बजे बारा मिराज बिमानों ने पाकिस्तान पियोके में आतंगबादी ठीकानों पे हमला किया है जिसमें भारी नुकसान की खबर बताई जा रहें और जिसमें 200 से 300 आतंगबादियों की मारे जाने की ख क्रामज witnessed a कि में आतंग यह जाने की खबर श करते हुआ है जय करुदक. यह भी है कि ए-षज कान जा लिएका मालबास GUANE